पूर्व मंतरी सज्जन वर्मा का बयान आतिती शिक्षकों के गौलियर जाने पर मत्यप्रदेश आतिती शिक्षक संग 22 अगस्त को सिंधिया पेलेस हजारों की संख्या में सिंधिया से मिलने पहुच रहे हैं अगर वह निरागरण नहीं होता है तो सब सिंधिया पेलेस पर धर्णा देकर विरोध प्रदैशन होगा क्योंकि सत्ता परिवर्तन का मुख्य मुद्धा अधिती सिक्षक रहे हैं और सिंधिया जी ने भी अधिती सिक्षकों की ढाल और तलवार बनने की कहा था साथ सडकों पर उतरने का वचन दिया था हमारे समवदाता साउठ सिद्धिकी की रिपोर्ट छे महिने में अभी भाषण होगा उनका आप सुनना बाविश तरिक को गवालियर में क्या भाषण नहींगे मैं अभी से उसकी रूप रेखा आपको बता जिता गवालियर की जनता से मेरा खून का रिस्ता है मेरी पीडियों का मेरी तमाम पीडियों से मेरा मेरे वईवार का खून का रिस्ता है जब गवालियर चंबल संभाग के लोग कुरोना से मर रहे थे छे महीने तक बावु सिंद्या प्रसाद को गवालियर की जनता की याद नहीं है छे महीने बाद इदर उन्हें से कुछ खटे कर लियोंगे भाड़े के टट्टू उनको बीजेपी पर सामिल करने के लिए बाविस तारिक को छे महीने बाद किस तरह का खून का रिस्ता है कैसा तूट रिस्ता है ये भासन आप देख लेना बाविस को होगा जन्ता बताएगी जन्ता भी गवले चंबल संबाग की ठान के बैठी की तारिक तो तैह हो चुनाओगी फिर इस रिस्ते को बताएगी की रिस्ता असली है की नकली है अधिती सिक्षक जा रहे हैं सब गवल्या आंधुलन करने इनका स्वागत करेंगे मापे छे महीने सरकार को हो गए पांच महीने अभी तक सलक पर उत्रे नहीं ना एक वार भी सिवरात चोहान से बात की इस व्यक्ति ने कि अधिती सिक्षक को निरने लीजिए